क्या कहना चाहते हैं?
शराब घोटाला क्या है? शराब घोटाला आपके पास ED है, CBI है, पुलिस है, एसीबी है, किसी को उठा के जेल में डाल दोगे? दुर्गेश पाठक जुम्मा जुम्मा दो महीना पहले विधायक बना, उसका कोई लेना नहीं कोई देना नहीं, अभी तो समझ भी नहीं पाया कॉन्स्टिट्यूएंसी में काम कैसे होता है, उसको उठा के CBI ले गई, पूछताछ करती है तेरह घंटा, बोलती है, सुनिए पहले पूरी बात सुनिए, कहती है कि आप बताइए फलाना आदमी के साथ आपका लंच करते हुए फोटो है, फोटो है, कहते लंच करते हुए फोटो है, तो तेरह घंटा पूछताछ किया। विजय नायर आम आदमी पार्टी का कम्युनिकेशन इंचार्ज है, पार्टी का बंदा, दिल्ली का कम्युनिकेशन संभाला, पंजाब का कम्युनिकेशन संभाला, अभी गुजरात का संभाला है, उसको उठा के ले जाती है शराब घोटाला। अरे भैया, जो आदमी पार्टी का पदाधिकारी है उसका किसी पॉलिसी से, किसी घोटाला से, सरकार के कामकाज से क्या लेना देना है?
तो फिर कोर्ट ने भी तो कोर्ट ने भी तो बेल नहीं दी ना, कोर्ट ने भी तो बेल नहीं दी, कोर्ट ने क्यों नहीं बेल दी?
यह डर है। मेरी बात सुनिए,
सत्येंद्र जैन को भी अभी तक बेल नहीं मिली है।
कोर्ट ने कोर्ट ने बेल
इन्हें देखिए, घर से ही सोप मैन्युफैक्चरिंग करते हैं और महीने का एक लाख कमाती हैं। आप भी सोप मैन्युफैक्चरिंग करना चाहते हो? इनसे सीखना है तो ffreedom app को अभी डाउनलोड कीजिए।
दी, अमानतुल्लाह खान को बेल दी।
किसको बेल दी है?
और सुनिए सुनिए सुनिए, अब कोई भी matter, any matter which is sub judice, let the court decide.
अरे सत्येंद्र जैन को बेल मिली है।
हमें कोर्ट पे भरोसा है।
ओके ठीक ठीक है, शहजाद पूनावाला जी जी, अब मैंने अब, अब आपको ढाई तीन मिनट दिए, बिल्कुल ढाई तीन मिनट दिए, नहीं सुन लिया आपने बात,
लेकिन अमीश भाई सुनिए मेरी बात, let me, आपने सबसे कम समय मुझे दिया है, मैं चुपचाप इनकी बात सुन रहा था। इसी नूरा कुश्ती की वजह से देश पीछे है।
तो आप देश को आगे,
हमारा काम ब्लेम करना नहीं है, लड़ना नहीं है, देश आगे कैसे बढ़ेगा, देश नंबर वन कैसे बनेगा, Arvind Kejriwal model of governance से बनेगा, जिसकी एक्सेप्टेबिलिटी पूरे देश में बढ़ रही है।
आपको देश आगे लेके जाना है, आपको देश आगे, Arvind Kejriwal model of governance, ठीक है ठीक है ठीक है ठीक,
देखिए, ये बात बिल्कुल सही है, हमारा लक्ष्य है देश को नंबर वन बनाओ, इनका लक्ष्य है वन पे वन दो, वन पे वन मॉडल है इनका। और मैं आपको बताता हूँ इसके उदाहरण। इन्होंने अभी पंजाब में सरकार बनाई, पंजाब में तो ये स्थिति बन गई, सरकारी मुलाजिमों को पैसे नहीं दे पा रहे, पीजीआई अस्पताल में फ्री ट्रीटमेंट बंद कर दिया है। और ये उनकी वीडियो है, उस महिला की वीडियो है जिसको पंजाब के सिविल अस्पताल में फर्श पर बच्चे को जन्म देना पड़ा क्योंकि वो एक गरीब परिवार से आती थी। ये कहते हैं वर्ल्ड क्लास हेल्थ मॉडल। मुझे बता दे, नहीं नहीं अब बीच में ना बोले, अब बीच में ना बोले, चालीस सेकेंड मेरे हैं, चालीस
पंजाब में सरकार बनी है, वक्त लगेगा, अस्पतालों की स्थिति ठीक होगी।
चालीस सेकंड, चालीस सेकंड है उनसे, चालीस
सेकेंड मेरे हैं,
दिल्ली में भी ये
सेकंड है।
चालीस सेकंड मेरे हैं, मेरे चालीस सेकंड है मेरे।
हालत थी।
देखिए विज्ञापन नहीं है ना ये, ये तो debate है, अमीश जी का debate है ये, यहाँ पर तो विज्ञापन चलेगा ही नहीं।
सत्ताईस साल में सत्यानाश करके हमको तीन महीने का रिपोर्ट कार्ड दिखा रहे हैं। सत्ताईस साल से गुजरात में अस्पताल ठीक नहीं कर पाए, स्कूल ठीक नहीं कर पाए, मोहल्ला क्लिनिक बना नहीं पाए, नौजवानों को रोजगार दे नहीं
अमीश जी वो पत्रकार है जो विज्ञापन की एड की हवा निकाल देते हैं, विज्ञापन नहीं है ये। चलिए मैं बोलूं,
अच्छा
पाए, किसानों
जनता मैं बोल सकता हूं अपनी बात,
ठीक है, एक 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 करके
को सम्मान दे नहीं पाए, और ये बात
जनता मैं अपनी बात बोल
सीज फायर, एक एक
करते हैं
सकता हूं क्या?
करके।
हमसे debate करेंगे ये
जनता मैं अपनी बात बोल सकता हूं,
अच्छा अच्छा दस सेकंड बोल ले वो,
फर्जी वीडियो बना करके।
जनता मैं अपनी बात बोल सकता हूं।
दस सेकंड बोल ले, दस सेकंड बोल ले, फिर
बहुत बहुत धन्यवाद। हाँ,
अरे
राजकुमार भाटी के बाद मुझे जाना है।
अब आते हैं स्कूल पर, अब आते हैं स्कूल।
किसी क्षेत्र का विकास स्कूल अस्पताल बनाने से होता है, युवाओं
देखिए
अच्छा ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है
को रोजगार देने से
ये देखिए,
ठीक है,
होता है, पकौड़ा तलने से देश की तरक्की होगी।
देखिए भाटी जी भी रुके हुए हैं भाई, भाई भाटी जी भी रुके हुए हैं, प्लीज।
अच्छा ठीक है ठीक है ठीक है, एक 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 करके, एक एक करके।
अब स्कूल की बात कर लेते हैं, केवल स्कूल की। प्रधानमंत्री मोदी जब गुजरात के मुख्यमंत्री बने तो से केवल मैं आपको दस कार्य, साल के कार्यकाल का बताता हूं। जो ड्रॉप आउट रेट है लड़कियों का तीस फीसद घटा और तेरह फ़ीसद एनरोलमेंट बढ़ी और अभी पिछले नौ साल में, क्योंकि आठ साल के इनकी सरकार से कंपैरिजन है, इनके स्कूल में बाईस हज़ार गेस्ट टीचरों को निकाला गया है 700 स्कूलों में वहाँ पर साइंस और मैथ्स सिखाया नहीं जाता। हमारी स्कूल में, हमारी स्कूल में एक लाख से अधिक सहायकों को नौकरी दी गई है ताकि अच्छी टीचिंग हो।
जी जी।
मुझे बता दे, ये 500 नए स्कूल के दावे 500 नए स्कूल के दावे और 20 नए अस्पताल के दावे करते थे, ये मुझे बता दे, सौ नए स्कूल के नाम बता दे, कौन है?
छह हज़ार स्कूल ही बंद हो गया। छह हज़ार स्कूल बंद हो गया।
अब ये बोलेंगे चलो स्कूल दिखाता हूँ, एक भी नया स्कूल नहीं बना। और ये देखिए तस्वीर, ये हमारे केजरीवाल जी तो चार्टर प्लेन में है और चालीस हज़ार बच्चे टीन में पढ़ रहे हैं, टीन में।
ठीक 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 ठीक।
ये सही है या गलत है बताइए, बताइए।
अच्छा मैं अब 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 अच्छा ठीक है, अब मुझे अब मुझे राजकुमार भाटी के पास जाना है। भाटी जी 2024 की भी बात है 2022 का भी में भी चुनाव है। 2022 के अंदर आपका कोई बड़ा स्टेक नहीं है, लेकिन अखिलेश जी दोबारा अध्यक्ष बन गए हैं। उन्होंने अध्यक्ष बनते ही एमवाई फैक्टर की बात करी है और कहा कि मुस्लिम यादवों के वोट काटे गए। क्या आपको लगता है कि घूम फिर के नई राजनीति की बात करने आप कर रहे थे, लेकिन आप वही बात कह रहे हैं जो मुलायम सिंह यादव और शिवपाल यादव 20 साल पहले कहते थे?
<clears throat> एक तो अखिलेश जी ने जो कहा है एम वाई फैक्टर की बात उन्होंने बिल्कुल नहीं की है, न कोई एम वाई फैक्टर हमारी पार्टी में चलता है। हमारी पार्टी को 2022 के विधानसभा चुनाव में तीन करोड़ वोट मिले हैं और ये तीन करोड़ वोट मुसलमान और यादव के नहीं हो सकते, इतने वोट इनके हैं भी नहीं उत्तर प्रदेश में। हर वर्ग से, हर जाति से, हर समुदाय से हमारी पार्टी को वोट मिला है। लेकिन उन्होंने ये कहा है कि जो वोट काटे गए, ये भारतीय जनता पार्टी और इनकी सरकार मानती होगी कि ये दो वोट तो इन्हें ही मिलेंगे, ये वोट, ये दो वोट हमें नहीं मिलेंगे, इसलिए उन्होंने मुस्लिम और यादव जो आप बात कर रहे हो, ये सर नहीं, उन्होंने नहीं किया है, ये भारतीय जनता पार्टी की सरकार ने किया है।
किसके काटे गए, क्या बोला था? कौन से दो वोट? कौन से दो वोट? तो आप कह रहे हैं उन्होंने एमवाई की बात नहीं करी, अभी अभी आपने बोला। हाँ फिर
2022 के विधानसभा चुनाव के एक एक बूथ का विश्लेषण करके हमने आंकड़े इकट्ठे किए हैं।
मैं अखिलेश जी की बाइट दिखा दूँ आपको?
एक मैंने सुन ली नहीं, मैंने अभी भी सुनी है, मैं सम्मेलन में भी मौजूद था, जब वो बोल रहे थे मैं वहीं बैठा था, तो मैंने उसे डिनाई नहीं कर रहा मैं, उन्होंने ये कहा है, लेकिन काटे किसने हैं?
हाँ सम्मेलन में मौजूद थे, उन्होंने बोला मुस्लिम यादवों के वोट काटे गए। फिर
उन्होंने ये तो नहीं कहा अखिलेश जी ने कहा हमें मुसलमान और यादव वोट दें या हम इन वोट पर जीतेंगे।
वो तो आरोप ये भी लगता है ईवीएम हैक होती है।
ये तो बीजेपी ने माना होगा कि मुस्लिम और यादव samajwadi party को मिलेंगे, इसलिए इन्हीं के वोट काटे गए। तो अभी अभी जो शहजाद भाई महिमा मंडन कर रहे थे, भारतीय जनता पार्टी में बहुत लोकतंत्र है, बहुत ट्रांसपेरेंसी है, इनके चुनाव जब भी जब भी इनका अध्यक्ष चुना जाता है, आप ईमानदारी से आप सोच के बता दो या ऑडियंस बता दे, छह महीने पहले अखबार ये लिखना शुरू कर देते हैं कि कौन अध्यक्ष बनेगा, किसको आरएसएस का आशीर्वाद मिला है, नागपुर से किसका नाम तय हुआ है, और वो ही अध्यक्ष बनता है। ये काहे की ट्रांसपेरेंसी है? माननीय मुरली मनोहर जोशी और माननीय आडवाणी जी को जब मार्गदर्शक मंडल में डाला था तो इनके कार्यकर्ताओं ने वोट डाला था, या मोदी जी नाराज हो गए थे इसलिए मार्गदर्शक मंडल में डाल दिया था। अभी नितिन गडकरी को संसदीय बोर्ड से हटाया गया है, क्या कार्यकर्ताओं ने वोट डाला था या मोदी जी नाराज हो गए थे इसलिए संसदीय बोर्ड से हटा दिया?
फिलहाल aar paar में रुकेंगे एक ब्रेक के लिए, लेकिन ब्रेक के बाद भी ये बड़ी चर्चा News18 India पर जनता जनार्दन के बीच से जारी है। देखते रहिए aar paar.
आधे एक घंटे से बैठे सुन रहे हैं, कोई देश हित की बात नहीं है।
हेमंत बिस्वा शर्मा कौन है? हेमंत बिस्वा शर्मा कौन है?
जो बीसों साल के जो चोर थे दूसरों को चोर।
नारायण राणे कौन है?
अच्छा ठीक है ठीक है।